यमनानगर जिले में करोना के केस अब कम होने लगे हैं लेकिन ब्लैक फंगस ने पैर पसाने शुरू कर दिये हैं आज जिले में पांच नए ब्लैक फंगस के केस रिकॉर्ड किये गए इस सबंदी यमनानगर के CMO डॉक्टर विजे धहिया ने जानकारी देते हुए बताया कि अब जिले में ब्लैक फंगस के साथ मामले हो चुके हैं दो केस सबसे पहले आये थे जिसमें से एक सहारनपूर से था और दूसरा इंदरी का रहने वाला था लेकिन अब जो पांच नए मामले रिकॉर्ड हुए हैं वह यमनानगर के ही हैं देखिए अभी तक हमारे जिले मे इस थे पहले जो कके साथ केसे रिपोर्ट हुए हैं जिन में से दो केस जो है वह बहुत हैं सहरनपूर के बिलाज करते दीर से इस तरह से अब तक जिले में कूल टोटल साथ केस निकले हैं जिन जिनipper लागार। एक जिंदल होस्पिटल में, जिन जी है higher Лis hope し, जिस्ती ओर के महिला है और Sashdewa अगर उसके वांटम में देखा जाए तो केस जादा नहीं है लेकिन जितने भी केस हैं ये एक चिंता का विशा है केस जो है बलेक फंकर्स के वो नजर आ रहे हैं दीरे दीरी सही मगर नजर आ रहे हैं अजीत समाचा हिंदी योट्यूब दे उते वीडियो खबरां देखन देली उन्हें सब्सक्राइब करो अजीत दा ओफीशल योट्यूब चैनल अजीत वेब टीवी तो हाड़ा आपना अजीत होन ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उते वी उपलाब दै ट्विटर दे उते खबरां दे लिए फॉलो करो डेली अजीत दे इंस्टाग्राम दे उते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखन दे लिए फॉलो करो बलू टिक वाला साड़ा ओफीशल चैनल डेली अजीत एना ही नहीं अजीत दे वीडियो हुन तुसी एपल टीवी दे उते भी वेख सकते इनाली अजीत अखबार दा डिजिटल अडिशन पढ़न देले डाउनलोड करो अजीत ईपिपर एप तोहड़ा अपना प्रोसे जोग चैनल तोहड़ी अपनी अवाज पंजाब दी अवाज अजीत